देश में चौंतीस साल बाद एक नई शिक्षा नीति आई है। इस शिक्षा नीति के तहत बड़े बदलाव किए गए हैं, बड़े निर्णय लिए गए हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद है देश के शिक्षा मंत्री Ramesh Pokhriyal Nishank जी। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
शुरुआत करूँ तो सबसे पहला सवाल मेरे मन में यही है कि पांचवी कक्षा तक जो आपने ये फैसला लिया कि स्थानीय या मातृभाषा पढ़ाने का एक निर्णय लिया गया है, उस निर्णय के पीछे सोच क्या रही है और साथ ही साथ आप इसे प्राइवेट स्कूल्स में कैसे लागू करेंगे?
मातृ जो प्रारंभिक शिक्षा है उसको मातृभाषा में होना चाहिए। जो कस्तूरी रंगन जी की अध्यक्षता में, कस्तूरी रंगन जी जो बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं, इसरो इसरो के चेयरमैन भी रहे हैं, उनकी कमेटी ने और वैज्ञानिकों के विश्लेषण के बाद और विशेषज्ञों की राय के बाद आ, ये निचोड़ आया। कमेटी ने ये अपनी अनुशंसा की कि तीन वर्ष से और छः वर्ष तक के बच्चे का पिचासी प्रतिशत मस्तिष्क का विकास होता है, इसलिए वो अपनी भाषा में ज़्यादा अभिव्यक्ति कर सकता है और अपनी भाषा में ही ज़्यादा सामर्थ्य होता है, जो उसकी मातृभाषा है, जो उसकी क्षेत्रीय भाषा है या जो उसके राज्य की भाषा है, जिसको ज़्यादा से ज़्यादा बोलता है, सोचता है, समझता है। और इसलिए ये मातृभाषा कक्षा पाँच तक, प्रारंभिक शिक्षा तक उसको मातृभाषा में पढ़ने का ये नई शिक्षा नीति में प्रस्ताव आया है। वैसे भी दुनिया के जो शीर्ष देश हैं, विकसित देश हैं, यदि आप उसका भी अध्ययन करेंगे तो वो भी अपनी मातृभाषा में ही अपने बच्चों को पढ़ाते हैं और आज वो दुनिया के श्रेष्ठतम देशों में हैं। यूनेस्को ने भी अपनी रिपोर्ट में ये कहा है कि हर संभव बच्चे को प्रारंभिक शिक्षा मातृभाषा में ही होना चाहिए। और मुझे ये कहते हुए बहुत खुशी है कि इस निर्णय के बाद पूरे देश के अंदर आ, लोगों में बहुत उत्साह है, उमंग है, क्योंकि हमारी देश की जो भारत की 22 भाषाएँ हैं, जो हमारे संविधान के अनुसूची आठ में सम्मिलित हैं, वो 22 भारतीय भाषाओं को भी सशक्त होना है। ये तभी जिंदा रहेंगी जब वो उस राज्य के लोग उसको पढ़ेंगे। और हमारा किसी भी राज्य पर भाषा को थोपने का कोई मतलब ही नहीं होता है आ, कि हम सब चाहते हैं कि ये जो भारत की जो 22 भाषाएँ हैं, भारतीय भाषाएँ हैं, ये विकसित हों, ये सुदृढ़ हों, चाहे वो तमिल है, चाहे तेलुगु है, चाहे मलयालम है, चाहे कन्नड़ है, चाहे गुजराती है, चाहे मराठी है, और चाहे उड़िया है, और चाहे पंजाबी है, उर्दू है, हिंदी है, संस्कृत है, सारी भाषाएँ हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं और हम सभी भारतीय भाषाओं को विकसित करना चाहते हैं। और इसलिए बच्चा अपनी प्रारंभिक भाषा में, अपनी मातृभाषा में, अपनी क्षेत्रीय भाषा में वो अपना प्रारंभिक अध्ययन करे, ये प्रस्ताव आया जिसको पूरे देश ने बहुत अच्छे से स्वागत किया है।
सर, दूसरा सवाल भी मेरा स्कूली शिक्षा से ही जुड़ा है। टेन प्लस टू की जगह अब five plus three plus three plus four की प्रणाली अब लागू होगी। इसका स्कूली शिक्षा पर व्यवहारिक प्रभाव क्या रहेगा?
हाँ, अब टेन प्लस टू था कि दसवीं तक एक ही धारा में बच्चा पढ़ रहा है। बच्चे की जो आयु है और उसकी जो सोच समझ है और जो उसकी मनस्थिति है और जो परिस्थिति है वो आयु के साथ बदलती जाती है। तो इसलिए हम लोगों ने five plus three plus three plus four किया है। बच्चे को तीन वर्ष से आंगनबाड़ी से ही उसको वो पाठ्यक्रम मिलेगा, खेल खेल में क्या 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 वो सीख सकता है, क्योंकि तीन से छः वर्ष के बीच उसका जो मस्तिष्क का विकास होगा उस समय उसकी क्या रुचि है, किस ढंग से वो अपने कार्यक्रमों के माध्यम से, खेल के माध्यम से, विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से वो कैसे करके उसकी उस मनस्थिति को उभारा जा सकता है। इसलिए फिर आ, आ, तीन वर्ष का वो आंगनबाड़ी में रहेगा, दो वर्ष फिर वो प्री प्राइमरी में रहेगा, फिर आगे वो बढ़ेगा और फिर वो पाँचवीं आठवीं की भी उसकी परीक्षा अंतरंग तरीके से संबंधित स्कूल लेंगे और दसवीं और बारहवीं का जैसे बोर्ड था वो बोर्ड होगा। तो बहुत अंतर है, बहुत अंतर है। हमने हमारे पाठ्यक्रम में अंतर है। हमने छठवीं से ही वोकेशनल एजुकेशन ताकि वो स्किल का उसका विकास हो और वो भी इंटर्नशिप के साथ हो, ताकि उसको एक विधा स्कूली शिक्षा में स्कूल से जब निकलेगा वो तो फिर एक योद्धा के रूप में किसी न किसी स्किल का महारत होकर के बाहर निकलेगा वो, आ, और उसको प्रैक्टिकली रूप में वो बिल्कुल तैयार होकर के जाएगा। यदि उसी दिशा में वो फिर आगे बढ़ेगा तो उसके लिए बहुत अच्छे मौके हैं। और जिस तरीके से दुनिया का हम पहला देश होंगे जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता स्कूली शिक्षा से पढ़ाएंगे, आ, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम जब पढ़ाएँगे तो उसकी ऊंचाई उसी तेज़ी से बढ़ती चली जाएँगी। तो इसलिए five plus three plus three plus four रखा है आ, ताकि वो पूरा उसको विकास का मौका मिले और उसकी आयु के हिसाब से उसकी परिस्थिति और मनस्थिति के हिसाब से उसको हम तेज़ी से आगे बढ़ा सकें। और जो हमारा मूल्यांकन का है वो भी बिल्कुल नई शिक्षा नीति में अलग है। अब अंक ज्ञान और अक्षर ज्ञान केवल इतना ही नहीं है कि उसने कोई लिख दिया और उसी पर उसका मूल्यांकन होगा, नहीं नहीं, 360 डिग्री होलिस्टिक मूल्यांकन होगा उसका। वो स्वयं भी अपना मूल्यांकन करेगा, अभिभावक उसका मूल्यांकन करेगा, उसका साथी भी उसका मूल्यांकन करेगा, अध्यापक मूल्यांकन करेगा। तो सर्वांगीण विकास की दिशा में उसका मूल्यांकन होगा। ये अब उसका रिपोर्ट कार्ड नहीं, प्रोग्रेस कार्ड बनेगा। तो इसलिए ये बहुत आमूलचूल परिवर्तन है और जो ये पैटर्न है इसको पूरे देश ने बहुत स्वागत किया है और इसलिए मैं लोगों का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूँ।
अगर हम स्कूली शिक्षा से आगे बढ़कर कॉलेजेस तक जाएँ, higher education पर जाएँ, तो एक सवाल मन में ये आ रहा है कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज अब चार साल के होंगे, तो इसके साथ साथ मेरे मन में, मैं थोड़ा सा पीछे जाऊँ तो मुझे याद आता है कि चार साल का ये जो फॉर्मूला है ये पहले भी एक बार आया था, लेकिन इसको वापस लेना पड़ गया था। तो इस बार दोबारा ये निर्णय लेने के पीछे क्या सोच है, क्या वजह है?
नहीं, देखिए, हम लोगों ने बिल्कुल अलग वो कर दिया। अभी कुछ समय कुछ लोग चर्चा कर रहे हैं कि वो एक साल का अपने आम, आ, जो पीएचडी से पहले एक साल वो आ, करता था वो भी आपने अलग कर दिया। आप, आप चार वर्ष का डिग्री का आप कर रहे हैं। हम लोग कई प्रकार के परिवर्तन लेकर के आए हैं, कई प्रकार के। और जैसे एम फिल एक साल का होता है, अब एम फिल एक साल का के बजाय वो चार वर्ष का जो डिग्री का होगा वो उसके बाद सीधी वो उसके बाद पीएचडी भी कर सकता है, सीधे उसके लिए पीएचडी भी होगा, उसका साल बचेगा वो। लेकिन यदि तीन साल में वो डिग्री कोर्सेज कर रहा है और उसको लग रहा है बीच में परिस्थितियाँ ऐसी हो रही हैं कि वो छोड़ रहा है, तो यदि दो साल में भी उसने छोड़ दिया तो उसको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। यदि एक साल में भी छोड़ रहा है तो ऐसा नहीं कि अब वो साल उसका बेकार हो गया, बर्बाद हो गया। आ, हम लोगों ने आ, ये तय किया है कि यदि एक साल में, क्योंकि उस, उसका एक तो आ, क्रेडिट बैंक बनाएँगे। उस क्रेडिट बैंक में यदि वो एक साल तक पढ़ रहा है तो उसको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। यदि दो साल बाद परिस्थितियाँ ऐसी कि छोड़ना पड़ रहा है तो वो खाली नहीं जाएगा, बल्कि उसको डिप्लोमा मिलेगा और यदि तीन साल के बाद उसको डिग्री मिलेगी। तो इस तरीके के अलग अलग पैमाने पर उस छात्र को पूरी छूट है और यदि लौट के भी आना चाहता है, फिर दोबारा पढ़ना चाहता है तो उसके लिए भी उसको छूट है। वो आए और आकर के वो दोबारा पढ़ सकता है और वो जो उसका डिजिटल लॉकर्स में डीजी में जो उसका बैंक में जो उसके अंक हैं जो क्रेडिट है, उसके आधार पर वो आगे बढ़ सकता है। बिल्कुल खुली छूट है। अब तो छात्र छात्र तो इस शिक्षा नीति में छात्र बिल्कुल राजा जैसा है, जो निर्णय ले सके, जैसे उसको विषय को निर्णय लेने की छूट है, वो कोई भी विषय ले सकता है, उस पर कोई पाबंदी नहीं, ना उसका परिवार का पाबंदी लगाएगा, ना विभाग पाबंदी लगेगा, ना उसका कॉलेज पाबंदी लगाएगा, बल्कि उसको खुली छूट है। वो विज्ञान के साथ साहित्य का कोई ले सकता है, वो इंजीनियरिंग के साथ संगीत ले सकता है, वो कॉमर्स के साथ विज्ञान ले सकता है, वो उसको पूरी तरह छूट है। और इसलिए ये शिक्षा नीति कई दिशा में बहुत ही खूबसूरत है और जो युवा हैं उनके लिए तो बहुत ही लोकप्रिय हुई है, उनको बिल्कुल हर कदम पर अवसर ही अवसर है।
सर, कॉलेजेस से जुड़ा हुआ एक सवाल ये भी है कि जो नई शिक्षा नीति में जो छात्र आएँगे वो एक, दो या तीन साल के बाद उनके पास मल्टीपल एग्जिट ऑप्शंस भी रहेंगे, तो उनको किस तरह का लाभ मिल पाएगा?
तो अभी मैं बता रहा था आपको कि यदि एक साल में बाहर निकलता है तो उसको डिप्लोमा मिल जाएगा, सर्टिफिकेट मिल जाएगा एक साल में, और यदि दो साल में परिस्थितिवश वो बाहर निकलता है तो उसको डिप्लोमा मिलेगा और तीन साल में भी परिस्थितिवश तो उसकी डिग्री मिल जाएगी। तो उसको पूरा का पूरा उसका कहीं भी समय खराब नहीं होगा। उसको ये मान के चले जो डीजी की जिसको बात की मैं डिजिटल लॉकर्स की जो मैंने बात की है, वो अपने सारे अंक उसके प्रमाण पत्र सब होंगे। देश में कहीं भी जाएगा वो अपने प्रमाण पत्र निकालेगा और लोगों को देगा। उसको न भटकने की ज़रूरत है और न किसी को प्रमाणित करने की उसकी ज़रूरत है। बहुत ही बेहतर अभिनव काम हुआ है ए बी सी, ये ये ए बी सी जो ये बैंक बना है बहुत खूबसूरत है।
एक एक विषय जो काफ़ी चर्चा में आ रहा है वो ये कि एमफिल को निरस्त कर दिया है। सबसे पहला सवाल इस पर ये कि एमफिल को निरस्त करने की वजह क्या महसूस हुई, और दूसरा ये कि जो अभी स्टूडेंट्स ऑलरेडी एमफिल कर रहे हैं उनका अब क्या होगा?
नहीं, जो छात्र एमफिल कर रहे हैं उनको करना है ना, और एमफिल को इसलिए ये कहा है कि चार वर्ष जो जिसने पीएचडी करना है वो चार वर्ष का लेगा, जिसको पीएचडी करना ही नहीं वो तीन वर्ष का जो है अपनी डिग्री लेगा। ये इसलिए किया कि यदि उसको शोध करना ही है तो पहले से ही तैयार रहेगा कि चार वर्ष मैंने ये डिग्री लेनी है, चार वर्ष के बाद सीधे मुझे एमफिल नहीं करना है बल्कि पीएचडी करनी है, शोध करना है। तो उसके लिए ये बहुत आसान रास्ता होगा। ये शोध के लिए शोध की संस्कृति कैसे हो सकती है, अनुसंधान की संस्कृति कैसे बढ़ सकती है, ये रुचि कैसे जग सकती है, इस दिशा में ये कदम उठाया गया और इस कदम के लिए भी बहुत लोगों ने बहुत स्वागत किया। लेकिन जो इस समय एम फिल कर रहे हैं उनको चिंता की कोई बात नहीं है, वो अपना एम फिल पूरा करें।
जी सर। सर सर साल 2030 तक स्कूली शिक्षा में 100 प्रतिशत ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो के साथ माध्यमिक स्तर पर एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य रखा गया है। मेरा सवाल ये कि कहीं ये लक्ष्य अव्यवहारिक तो नहीं?
देखिए, स्कूली शिक्षा में हमने हंड्रेड परसेंट का जो लक्ष्य रखा है, हम कोशिश कर रहे हैं कि वैसे भी सबके लिए शिक्षा हमारा पहला दायित्व है और उसको अंतिम छोर तक के बच्चे तक हम जाएंगे कि कोई भी इस देश का एक भी बच्चा ऐसा न छूटे जो शिक्षा से वंचित हो। और इसलिए स्कूली शिक्षा तक सार्वभौमिक शिक्षा की हमने बात की है, और सर्व शिक्षा अभियान की हमने बात की है, समग्र शिक्षा की हमने बात की है। और इसलिए जहाँ समग्र शिक्षा की हम बात कर रहे हैं वहाँ ड्रॉप आउट जो प्रतिवर्ष दो से ढाई करोड़ बच्चे करते थे भिन्न भिन्न कारणों से, उनको भी रोकने की इस शिक्षा नीति में बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं। और इसलिए हमको भरोसा है कि हम शत प्रतिशत अपने लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे। और जहाँ तक उच्च शिक्षा का विषय है, लगभग हम सत्ताईस प्रतिशत पर हैं इस समय और हम 2035 तक उसको 50 प्रतिशत तक लेकर के जाएंगे। 50 प्रतिशत तक लेकर जाने में हमारे देश के लगभग साढ़े तीन करोड़ नए छात्रों को उच्च शिक्षा में स्थान मिलेगा। ये बहुत बड़ी उपलब्धि हमारी होगी और इसलिए हमने उसका बाकायदा रोड मैप बनाया है। हम उस लक्ष्य को हर हालत में हासिल करेंगे।
सर, इस बार तीन भाषाओं के चयन में हिंदी अनिवार्य नहीं है। मेरा सवाल ये है कि कहीं इसके पीछे कुछ राजनीतिक दलों का हिंदी विरोध तो नहीं है?
देखिए, हमने पहले भी कहा कि हम आ, हमारी गवर्नमेंट भारत की सभी भाषाओं को सशक्त करने की पक्षधर रही है। और हमारा टारगेट तो जो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा कि नए भारत का निर्माण, ऐसा भारत जो स्वच्छ भारत हो, जो स्वस्थ भारत हो, जो सशक्त भारत हो, समृद्ध भारत हो, श्रेष्ठ भारत हो, भारत और आत्मनिर्भर भारत, ये जो नए भारत की उन्होंने एक कल्पना ही नहीं की, बल्कि जो उनके अंदर संकल्प है उस नए भारत को बनाने की दिशा में जो ये नई शिक्षा नीति, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, जो आज़ादी के बाद भारत की पहली अपनी शिक्षा नीति होगी, वो उस नए भारत के निर्माण की आधारशिला बनेगी। और इस आधारशिला में हमारे पूरे देश का ये जो एक हज़ार से भी अधिक विश्वविद्यालय हैं, ये जो पैंतालीस हज़ार से अधिक डिग्री कॉलेज हैं, पंद्रह लाख से अधिक जो स्कूल हैं और एक करोड़ नौ लाख से भी अधिक अध्यापक हैं, और जो ये छात्र छात्राएं हैं अमेरिका की कुल आबादी से अधिक तैंतीस करोड़ जो छात्र छात्राएं हैं, ये आ, हमारे प्रधानमंत्री जी के उस सपने को पूरा करने के लिए रात दिन खपेंगे। ये नई शिक्षा नीति उसकी आधार स्तंभ बन करके पूरी दुनिया में हिंदुस्तान को ज्ञान की महाशक्ति बनाएगा। हम ज्ञान, विज्ञान, अनुसंधान, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में नवाचार के साथ अपने मूल्य परक शिक्षा को लेकर के और विश्व प्रतिस्पर्धा पर जाएंगे। और इसलिए भाषा किसी पर थोपी नहीं जाएगी। भारत की सभी भाषाओं को हम सशक्त करेंगे, समृद्ध करेंगे और अभी भी हम कर रहे हैं। इसलिए लोगों को ये जो शिक्षा नीति है बहुत पसंद आई है। और मैं देश के जिस तरीके से पूरे देश के अंदर एक उत्सव जैसा वातावरण है, आ, लोगों ने राजनीति से ऊपर उठ करके दलों के लोगों ने भी इसका सम्मान किया है, इसकी प्रशंसा की है। आ, मैं उनका सबका आभार प्रकट करना चाहता हूं और मुझे भरोसा है कि ये जो नई शिक्षा नीति आ रही है, आ, ये हर क्षेत्र में भारत को समृद्धि नहीं बनाएगी, बल्कि जो भारत से जाने वाले विदेशों में जो छात्र हैं, वो हमने अभी कहा कि स्टडी इन इंडिया और स्टे इन इंडिया, वो अब बाहर जाने का मन भी बदलेंगे, क्योंकि यहाँ की जो शिक्षा होगी वो अंतर्राष्ट्रीय फलक पर होगी। उसके अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर इस शिक्षा नीति को ज़मीन पर अपनी जड़ों को मजबूत करते हुए और पूरे विश्व की प्रतिस्पर्धा पर हर क्षेत्र में, ज्ञान में, विज्ञान में, अनुसंधान में, नवाचार में श्रेष्ठता दर्ज करेगी। और इसलिए मैं देश के सभी छात्रों को मैं इसके लिए शुभकामना भी देना चाहता हूँ।
आशा है, उम्मीद है सर आपके जवाबों से स्टूडेंट्स को और क्लैरिटी मिली होगी। आप, आपने समय निकाला, उसके लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।